नबश्कार दोस्तूं कैसे हैं आप एक बार फिर से आपका स्वागत है इन्फो भारत के एक और नए इन्फरमेटिव और रोचक विडियो में हम आपको पाले ही ऑस्ट्रेलिया और मलेशिया का टूर करा चुके हैं तो इस बार अपने सोचा कि क्यों ना इस बार आपको यूरोप ले चले बेल्जियम यूरोप का एक छोटा सा देश है यहां भारत से तकरीबर 108 गुना छोटा है यहां करीम एक करोण लोग रहते हैं ऐसे तो यह ज्यादा चर्कित देश रही है लेकिन यह देश अपने वेही कुछ अमेजिक और प्रहस्तेवाई चीजे तमेटे हुए है इसका एरिया 30,000 किल्यूमेटर से ज्यादा है इसकी राजधारी ब्रसेल्स है यदि आपको चौकलेट अच्छा लगता है तो बेल्ज बेल्जियम हर साल लगभर 2,20,000 टन चौकलेट पैदा करता है जो कि जर्वरी के बाद दूसरे रगबर मिरा है पूल बिलियर्ड तो काफी लोगों को पसद होता है पर उट में से पहुंत ही कम लोग जाते हैं कि इसमें से 80% बॉल्स बेल्जियम में बनते हैं दुनिया के स किलोमेटर के एरिया में पहला हुआ है यहां पर हीरों की कटाई और छटाई का काव काफी बड़े पाइवायले पर किया जाता है यह जगह है तो काफी छोटी लेकिन इतनी कारगर है कि दुनिया के 84% गीरे इसी जगह से निकलते हैं यहां प्रतिवर्ष 30,50,000 से ज्यादा करोर का कारोबार होता है बेल्जिया दुनिया का एक मात्र ऐसा देश है जिसके बंत्राले में 50% से अधिक मंत्रियां महिलाए हैं बेल्जिया पे भारत की तरह 18 साल तक पढ़ाई करना जरूरी है और वोट डालना भी काफी जरूरी है बेल्जिया पे किसी भी देश के मुक लोगों के लिए खुले हुए। आप बेल्जियम की सड़कों पर चलते चलते कभी भी ऐसा नहीं महसुच कीजिएगा कि आप महलों से दूर है। भार्तिय गाओं के विपरीद बेल्जियम के हर गाओं में तकरीबत वो महल से ज्यादा महल है। जोंकि कुछ जाद अही असाधारण बाँ हूं। बेल्जियम का एक स्वेविक पूल पहले काफी चर्चा ब रह चुका है। इसका डाप इबर 33 है। जोंकि एक सवें दुनिया का सबसे गहरा स्वेविक पूल था। 2004 के बाद यहां दुनिया का सबसे गहरा सुविग पूल था लेकिन कुछ साल बाद इटली और उसके बाद फोलैंड बे दुनिया का सबसे गहरा सुविग पूल होने का खिताब जीत में यह 34.5 बीटर से ज्यादा गहरा है यह इत्रा बड़ा है कि इसमे 25 लाख लीटर से ज्यादा पाने आ जाता है बेल्जियम एक लोता ऐसा देश है जिसकी सारी सडके रात के वक्त ट्रीट लाइट जलने के कारण क्याज से भी दिखाई देती है अब तक रिकॉर्ड किया हुआ सबसे बड़ा शिश्यू बेल्जियम में पैदा हुआ था यह 2006 में पैदा हुआ था जिसका नाव सेमवल है जो की उस सबय 57 सेटिमेटर लंबा और 5.5 किलो का था कैनेडा का बाद दूसरे देशों के लोगों को अपनी नागरिकता देने वाला देश बेल्जियम है तो दोस्तों यह थे बेल्जियम से जोड़े कुछ अमेजिंग पैक्स तो क्या आप आप बेल्जियम जाना चाहेंगे या फिर अपने गर्विया घर पर ही रह कर गुजारने का प्लान है कमेंट करके हमें जरूर बताए अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना बुले और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आगे आने वाली सारी वीडियोस आप सबसे पहले देख सकें गिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में तब तक के लिए रमस्ते पुर्पाएं